तो दोस्तों मैं फिर से आएक बार आया हूँ जबलपूर और जबलपूर में आया हूँ दोसा क्रश यह जबलपूर की बहुत फेमस दुकान है दोसा क्रश यहाँ पे काफी special काफी वेराइटियों में दोसे मिलते हैं तो क्या है यहाँ के खास बात चलिए मिलते हैं यहाँ क लेवर चौक जबलपूर तो आज हम आपकी दुकान आए हैं और आपके दोसे का स्वाथ भी लेंगे और देखते हैं कैसा आप बनाते हैं देख सकते हैं यह स्टार्ट हो गया हमारा अब सबसे पहले यह क्या है अभी यह अच्छा यह देख सकते हैं सबसे पहले यह तो मिक्स मसाला यह मिक्स मसाले सेजन सॉस है सेजन सॉस चिली सॉस टोमाटर सॉस तो अच्छे से मिक्स हो रहा है बहुत ही शांदार देखने में इसका कलर भी बहुत अच्छा रहा है इसको यह दबा के पूरा चारों तरफ से पूरा इसको मिक्स कर रहे है यहां से तो इसकी फुस्बू भी मुझे बहुत शांदार लग रही है और इस तरह हमारा चीनी डोसा तैयार हो चुका है जैसा कि आप देख सकते हैं यह बढ़ियां उसके रोल बन रहे हैं डोसे के जवलबुर शहर में मेरे इसाब से मैं पहली बार ऐसी जगह पर देख रहा हूं इस तरह का के डोसे बनते हुए और इसके उपर से फिर से एक बार चीज डलता हुआ यह ओग यह रेडवला चतनी है प्याच लोसूर अद्रक का है मिर्ची का है और वाइडवला जो चतनी है नारेल का चतनी है उसके बाद आप जैसा देख सकते हैं कि अब सांबर डल रहा है तो यह देख सकते हैं यह बहतरीन सांबर भी हमारे प्लेट में लग चुका है और इस तरह हमारा जेमी डोसा तैयार हो चुका है तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह हमारा डोसा है बहतिन चीज उसके उपर पूरा दिख रहा है चारो तरफ आपको यह हमारा सामर है यह हमारी चटनी है और चटनी के बाद यह हमारा नार्यल की चट्ली तो अब हम इसका टेस्ट लेंगे और आपको बताएंगे कि यह कैसा इसका टेस्ट है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आहा यहा बहुत ही शांदार इसका देखने में बहुत बहुत ही लग रहा है अब थोड़ा सामबर में मिक्स करेंगे अब बहुत बहुत ही तो इस डोसी का अब मैं वाइट चट्नी के साथ ए जाए बहुत ही शांदार तो इस वीडियो को यहीं पर खतम करते हैं और मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया अब मैं इसको फिनिश करता हूं